क्या कहता है यह बैक्समान जो है अपनी 17 इनिंग में 87 बनाता है जिसकी वज़े से उसका जो एवरेज है वो 3 से इंक्रीज कर जाता है हमसे पूछ रहा है क्वेशन में कि 17 इनिंग के बाद उसका एवरेज क्या होगा यह बताइए तो अगर हम यह मानने कि 16 इनिंग तक उसका जो एवरेज इसकोर मलब एवरेज रन था वो कितना था ठीक है 16 इनिंग तक वो एक्स के एवरेज से रन बना रहा था तो 17 इनिंग में क्या हुआ है कि अब जो है एवरेज इंक्रीज कर गया कितने से 3 से तो 16 इनिंग तक जो टोटल रन होगा वो कितने के बराबर हो जाएगा 16 इंटू है 16 इनिंग में उसका टोटल रन के बराबर हो जाएगा 17 इनिंग में उसने कितने रन बनाए है 87 अगर इस 16 प्लस एक्स में हम 87 एड कर दे तो यह 17 इनिंग के बराबर हो जाए 17 में कितने रन बने है और 17 इनिंग में कितने रण बने है? 17 इन्टू नय एवरेज क्या हो गया है? X प्लस 3, X प्लस 3, 17 और इन्टू X प्लस 3 के प्रोड़क्ट के बराबर हो जाएगा. क्यों? क्योंकि ये जो है, ये 17 इनिंग का टोटल रण दे रहा है, और ये सम्भी 17 इनिंग का टोटल साम दे रहा है, दोनों बराबर होने चाहिए. X के लिए solve करेंगे, तो क्या हो जाएगा? 16 X प्लस 87, यहाँ पे 17 अंदर ले जाएगे, तो 17 X प्लस 51, 16 इस साइड आएगा, तो 17 से माइनस होगा, वैलू X आएगी, 51 इस साइड आएगा, तो 87 में से माइनस होगा, तो वैलू आएगी 63, जो 16th inning तक X हमने माना था, उसकी value कितनी आ गए? 36 आ गए, अब हमें क्या पताना है कि 17th inning के बाद average क्या होगा? तो हमने 17th inning के बाद average हमें पता है कि X plus 3 हो जाता है, means X की value होगा 36 है, तो उसमें 3 add कर देंगे, 39 जो होगा, उसका नया average होगा 17th inning के बाद option 1 इस question का सही answer. कि बाद बाद थे आपक्ति है, तो हमें पता है, अड़ dinner! झाल झाल